स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों sbi की एक बेहतरीन scheme है SBI Contra Fund. इस scheme के अंदर अगर आप लमसम निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये का निवेश करते हैं तो यहाँ से आप करीब पैंसठ लाख रुपए का fund बना सकते हैं और यहाँ अगर आप चाहें तो हर महीने पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की इनकम भी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों म्यूचुअल fund स्कीमों के अंदर sbi के अंदर निवेश जब हम करते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाता है, क्योंकि पहले भी sbi की बहुत सारी scheme ऐसी हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है। इस चैनल पर आप चेक कर सकते हैं, हमने कुछ scheme ऐसी भी आपको बताई हैं जिनके अंदर अगर आप पिछले एक साल पहले निवेश करते तो अब तक एक साल में आप कम से कम पाँच से साढ़े पाँच लाख रुपए का fund बना सकते थे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन वीडियो का लिंक भी है, अगर आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम जो वीडियो लेकर आए हैं इसके अंदर दोस्तों आप कम पैसे निवेश करके भी एक मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो अपने किसी गोल के लिए निवेश करना तो वो आप कर सकते हैं और कम पैसे से ही एक बड़ा fund बना सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग चाहते हैं कि उनका कम पैसा निवेश हो और उन्हें एक गोल के लिए निवेश करना है, जैसे उन्हें कोई घर खरीदना है, बच्चों की शादी करनी है, या फिर उनका और कोई बड़ा लक्ष्य है जिसके लिए वो निवेश plan करना चाहते हैं। और दोस्तों कम एज में जब हम जॉब स्टार्ट करते हैं तब, या फिर हमारी एज जब कम होती है तो हम निवेश कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि हम रिस्क भी ले सकते हैं और हमारे पास एक लंबा वक्त भी हो जाता है जिससे हम तब तक निवेश करते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप कम पैसे भी निवेश करके अपने किसी गोल के लिए निवेश करना चाहते हैं तो ये scheme आपके काफ़ी काम आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर आप कम पैसे से मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं और अपने पैसे को काफ़ी बढ़िया बना भी सकते हैं। निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये की रकम कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। अगर आप ये निवेश करते हैं तो इससे भी आप पैंसठ लाख रुपये का fund बना सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं, वो भी पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये की। ये scheme कैसी है, इसके अंदर आप कैसे निवेश कर सकते हैं, कैसे आप मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं, इसकी पूरी डिटेल्स आज हम इस वीडियो में समझेंगे। और दोस्तों हम कैलकुलेशन भी करेंगे कि यहाँ पर आप कैसे निवेश करके इनकम के साथ अपने पैसे को ग्रो कर सकते हैं। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। दोस्तों sbi की जो scheme हम लेकर आए हैं, जैसे हमने आपको उसका नाम बताया SBI Contra Fund. अगर हम यहाँ पर रिटर्न की बात करते हैं तो इस scheme का जो ऑल टाइम का रिटर्न है वो भी कंपाउंड 15.33% है। काफ़ी रिटर्न अच्छा है, क्योंकि अगर हम बैंक एफडी की बात करें तो उसमें आपको जो रिटर्न है वो सिंपल इंटरेस्ट रेट के हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े छः परसेंट से लेकर सात परसेंट तक मिल सकता है, जबकि म्यूचुअल फंड्स में जो रिटर्न है वो कंपाउंड होता है और काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल जाता है। अगर हम पिछले पाँच साल की बात करें तो रिटर्न है 18.10% का। अगर हम तीन साल की बात करें तो एनुअली रिटर्न इस scheme ने दिया है 41.55% का, जबकि लास्ट वन ईयर की बात करें तो रिटर्न है 25.33% का। यानी यहाँ पर जो निवेश किया गया है पैसा, अगर पिछले एक साल की बात करें तो 25% से भी ज़्यादा रिटर्न यहाँ पर मिल चुका है। अब दोस्तों पहले हम यहाँ पर करते हैं कैलकुलेशन, उसके बाद हम इस scheme के बारे में कुछ डिटेल्स में बात करेंगे और कैलकुलेशन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप निवेश करते हैं एक बार निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये का और 15% रिटर्न अगर आपको मिलता है और यहाँ पर दोस्तों अगर आप निवेश करते हैं इस पैसे को पाँच साल के लिए, मंथली इनकम की भी हम बात करेंगे, आप वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप समझ पाएँ। पाँच साल में आपके निवेश पर 15% रिटर्न के हिसाब से एक लाख छः सौ तीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और यहाँ पर आपके निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये बढ़कर पाँच साल में दो लाख एक सौ तीस रुपये हो जाएंगे। इसी तरह अगर आप इस पैसे को यहाँ पर निवेश करके रखते हैं दस साल के लिए, तो इसमें आपके पैसे पर रिटर्न मिल जाएगा तीन लाख तीन हज़ार तैंतीस रुपये का और आपके निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये दस साल में बढ़कर हो जाएंगे चार लाख दो हज़ार पाँच सौ तैंतीस रुपये। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं पंद्रह साल के टाइम पीरियड की, तो इसमें निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये के हिसाब से एस्टिमेट रिटर्न आपको मिल जाएगा सात लाख दस हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये का, यानी कि आपके निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये बढ़कर हो जाएंगे आठ लाख नौ हज़ार छः सौ अड़तीस रुपये। इसी तरह दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं 20 साल के टाइम पीरियड की, तो इसमें रिटर्न आपको मिल जाएगा लगभग पंद्रह लाख अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये का और आपके निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये बढ़कर बीस साल में हो जाएंगे सोलह लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये। अगर हम दोस्तों 25 साल की बात करते हैं, लेकिन यहाँ से आपको कंपाउंड रिटर्न का फ़ायदा काफ़ी अच्छे से मिलेगा। 25 साल के टाइम पीरियड में आपके निवेश पर रिटर्न मिलेगा इकतीस लाख पिछहत्तर हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये का और यहाँ पर आपका निवेश मिलाकर टोटल आपके पास पैसे होंगे बत्तीस लाख पिछहत्तर हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये। दोस्तों अगर हम 30 साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं, थोड़ा सा लंबा वक्त ये ज़रूर है, लेकिन इसमें रिटर्न आपको मिल जाएगा चौंसठ लाख अठासी हज़ार पाँच सौ इकहत्तर रुपये और आपके निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये तीस साल में बढ़कर हो जाएंगे पैंसठ लाख अट्ठासी हज़ार इकहत्तर रुपये। इसी तरह जैसे हमने आपको बताया मंथली इनकम की, यहाँ पर आप स्टार्ट करते हैं पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की, तो इसके लिए आप एक मुश्त रकम जमा करेंगे सोलह लाख रुपए की। यहाँ पर रिटर्न हम सेम एक्सपेक्ट कर रहे हैं फिफ्टीन परसेंट का। अगर हम दोस्तों यहाँ पर पाँच साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये विड्रॉवल के हिसाब से पाँच साल में नौ लाख सत्तावन हज़ार रुपये का विड्रॉवल मिल जाएगा, यानी इतने पैसे आपके बैंक अकाउंट में आ चुके होंगे मंथली पे आउट के रूप में। और यहाँ पर आपके जो सोलह लाख रुपए हैं वो पैसे भी पाँच साल में बढ़कर लगभग अट्ठारह लाख इकतालीस हज़ार एक सौ सत्तानवे रुपये हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं दस साल के टाइम पीरियड की, तो इसमें पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये विड्रॉवल के हिसाब से आपको कुल विड्रॉवल मिलेगा उन्नीस लाख चौदह हज़ार रुपये का, जबकि यहाँ पर आपके सोलह लाख रुपये दस साल के टाइम पीरियड में बढ़कर हो जाएंगे तेईस लाख छब्बीस हज़ार तीन सौ उनतीस रुपये। जबकि दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पंद्रह साल के टाइम पीरियड की, तो इसमें पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये विड्रॉवल के हिसाब से जो मंथली इनकम हो रही है उसके हिसाब से अट्ठाईस लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का आपको विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके सोलह लाख रुपये भी बढ़कर पंद्रह साल में तैंतीस लाख दो हज़ार एक सौ चार रुपये हो जाएंगे। इसी तरह यहाँ पर अगर हम टाइम पीरियड बढ़ाते हैं, अगर हम बात करते हैं बीस साल की, तो इसमें पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये विड्रॉवल के हिसाब से अड़तीस लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये का आपको कुल विड्रॉवल मिलेगा, जबकि यहाँ पर बीस साल में आपके सोलह लाख रुपये भी बढ़कर बावन लाख चौंसठ हज़ार सात सौ तीस रुपये हो जाएंगे। अगर हम दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर पच्चीस साल के टाइम पीरियड की, तो इसमें पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये के हिसाब से सैंतालीस लाख पिचासी हज़ार रुपये का आपको विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके सोलह लाख रुपए बढ़कर हो जाएंगे बानवे लाख बारह हज़ार दो सौ सतासी रुपये। इसी तरह अगर हम तीस साल की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये विड्रॉवल के हिसाब से सत्तावन लाख बयालीस हज़ार रुपये का विड्रॉवल मिल जाएगा और आपके जो सोलह लाख रुपए हैं तीस साल के टाइम पीरियड में वो बढ़ जाएंगे और हो जाएंगे एक करोड़ इकहत्तर लाख बावन हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये। ये तो बात हुई कैलकुलेशन की। अगर हम scheme की बात करते हैं तो दोस्तों इस scheme के अंदर आप एस डब्ल्यू पी यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉवल plan, इसके अंदर आप मंथली इनकम शुरू कर सकते हैं। और दोस्तों जो भी पैसा आप निवेश करते हैं उसमें से zero point seven zero percent से लेकर वन परसेंट तक पे आउट चूज कर सकते हैं जो भी आप निवेश करते हैं। इससे क्या हुआ कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो सेफ माना जाएगा। दूसरा, यहाँ पर आप लमसम भी पैसा निवेश कर सकते हैं। अगर हम fund की कुछ बेसिक डिटेल्स की बात करते हैं जो कि काफ़ी ज़रूरी हैं, इसमें एन ए वी यानी नेट एसेट वैल्यू की बात करें तो यह टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़ का, यानी इसी प्राइस के हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाएंगी जब भी आप निवेश करेंगे और जो भी करंट एन ए वी का प्राइस होगा उसके हिसाब से। fund की रेटिंग की बात करें तो फाइव है और fund साइज़ की बात करें तो नौ हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़ रुपए लोगों ने इस fund के अंदर निवेश किया हुआ है। दोस्तों एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है होल्डिंग, यानी इस म्यूचुअल fund का पैसा किन स्टॉकों में निवेश किया गया है। तो यहाँ पर टोटल स्टॉक हैं सेवेंटी सेवन जिनमें पैसा निवेश किया गया है। और टॉप होल्डिंग की बात करें तो गेल इंडिया, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक, ये टॉप होल्डिंग है इस म्यूचुअल fund scheme की। अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करते हैं तो सेक्टर वाइज में सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है इस fund का फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर करीब बाईस परसेंट, इसके अलावा एनर्जी सेक्टर के अंदर इक्कीस परसेंट। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं fund के खर्चे यानी एक्सपेंस रेशियो की तो यह है zero point nine zero percent का। अगर एग्जिट लोड की बात करते हैं, जैसे कि आपने पैसे निवेश किए और एक साल से पहले अगर आप पैसा निकालते हैं अपना, तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होता है। टैक्स म्यूचुअल fund में फिफ्टीन परसेंट होता है अगर आप एक साल से पहले पैसा निकालते हैं तब, लेकिन अगर आप एक साल के बाद पैसा निकालते हैं और आपको एक लाख रुपए से ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है तब आपको दस परसेंट का एल टी सी जी टैक्स देना होता है। fund मैनेजमेंट की बात करें तो दिनेश बालाकृष्णन दो हज़ार अठारह से और मोहित जैन दो हज़ार सत्रह से इस fund को मैनेज कर रहे हैं। SBI mutual fund house की बात करें तो इंडिया में सबसे ज़्यादा पैसा म्यूचुअल फंड्स के अंदर SBI mutual fund house के साथ ही निवेश किया गया है। यहाँ पर एयूएम की बात करें तो सात लाख तैंतालीस हज़ार सात सौ सड़सठ करोड़ रुपए का एयूएम है। एस बी mf की रैंक इंडिया में नंबर वन है। और अगर हम बात करें स्टार्ट की तो नाइनटीन एटी सेवन को ये fund हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों SBI म्यूचुअल fund के अंदर ये scheme SBI Contra Fund काफ़ी बढ़िया है, जिसके अंदर आप पंद्रह परसेंट रिटर्न से भी अपने लिए किसी टारगेट को पूरा कर सकते हैं या फिर इसी scheme से आप मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।